भारत के पहले उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभभाई पटेल पेशे से एक वकील थे और उनका जन्म 31 अक्टूबर को हुआ था। सरदार पटेल को लौह पुरूष के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन कोई एक या दो कारण ऐसे नहीं हैं जिसकी वजह से उन्हें लौह पुरूष की संज्ञा दी गई है। बल्कि ऐसे कई ऐसे आवश्यक कार्य हैं जिसे सरदार पटेल ने बिना किसी हिंसा के अपने विवेक के आधार पर अंजाम दिया। सरदार पटेल न केवल अपना मत रखना जानते थे, बल्कि वे दूसरे के मतों का भी उतना ही सम्मान करते थे। सरदार पटेल गांधी के विचारों से बड़े प्रभावित थे और उनके असहयोग आंदोलन से प्रेरित होकर जीवन भर खादी पहनने का निर्णय लिया था। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के शीर्ष नेताओं की लिस्ट में पहुँचे और साथ ही भारत छोड़ो आंदोलन को बढ़ावा देते हुए भी 1934 और उन्नीस सौ सैंतीस के चुनावों में पार्टी को संभालने का कार्य किया। सरदार पटेल महिलाओं की आज़ादी और उनकी आत्मनिर्भरता के मुखर समर्थक थे। सरदार पटेल ने 1928 में गुजरात के बरदौली में किसानों के साथ मिलकर आंदोलन किया, जिसका लक्ष्य था बढ़ते हुए कर को नियंत्रित करना। सरदार पटेल इस आंदोलन में विजयी भी हुए। विजयी होने की खुशी में बरदौली की महिलाओं ने वल्लभभाई पटेल को सरदार की उपाधि दे दी। उसके बाद से ही वल्लभभाई का पूरा नाम सरदार वल्लभभाई पटेल हो गया। आज़ादी के समय भारत में लगभग पाँच सौ बासठ रियासत थी, जिसने देश के 48 प्रतिशत क्षेत्र को कवर किया था और यह इसकी आबादी का 28 प्रतिशत हिस्सा था। जबकि ये राज्य कानूनी रूप से ब्रिटिश भारत का हिस्सा नहीं थे, बल्कि वे पूरी तरह से ब्रिटिश क्राउन के अधीन थे। सरदार पटेल के लिए सबसे बड़ी चुनौती थी इन रियासतों को भारत में मिलाना और पटेल ने इसके लिए बेहद मशक्कत भी की। सरदार पटेल के अथक प्रयासों का भुगतान तब हुआ जब ज़्यादातर शासक अपने अपने राज्यों के विघटन के लिए सहमत हो गए। हजारों गांवों, जागीरों, महलों, संस्थानों, करोड़ों की नकद शेष राशि और लगभग 12,000 मील की रेलवे प्रणाली का कंट्रोल भारत सरकार को सौंप दिया गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक रियासतों के विलय की प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी थी, लेकिन कुछ रियासतों ने भारत के साथ शामिल होने से मना कर दिया। हालांकि सबसे बड़ी समस्याएं जोधपुर के साथ उठीं, जिसने पाकिस्तान के साथ शामिल होने की मांग रखी, तो वहीं हैदराबाद और कश्मीर ने स्वतंत्र रहने का इरादा जताया, लेकिन समय के साथ सभी रियासतों का भारत में विलय हो गया। सरदार पटेल के राजनैतिक करियर की शुरुआत 1917 से हुई, जब उन्होंने महात्मा गांधी से प्रभावित होकर वकालत छोड़ दी और 1917 से 1924 तक अहमदाबाद के पहले भारतीय नगरपालिका आयुक्त के रूप में कार्य किया। इसके बाद वह 1924 से 1928 तक इसके निर्वाचित नगरपालिका अध्यक्ष रहे। पटेल ने पहली बार 1918 में अपनी पहचान बनाई, जब उन्होंने गुजरात के किसानों और जमींदारों के जन अभियानों की योजना बनाई। पटेल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1945-46 में पार्टी के लिए अध्यक्ष पद पर प्रमुख उम्मीदवार थे। देश में 31 अक्टूबर को सरदार पटेल की जयंती को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिए और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।